Hello everyone, welcome to the channel guys. आज फिर से एक बार हम लोग खेल रहे हैं द Angel Road. और गाइस, अगर आप लोगों ने पिछला वाला एपिसोड देखा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि हमें पिछली बार बहुत सारी नई चीज़ें पता चली थी, लेकिन हमें कुछ समझ नहीं आ रहा था क्योंकि वो काफ़ी कंफ्यूजिंग थी सारी बातें। और इसीलिए हम उसको कंफर्म करने के लिए और उसको थोड़ा सा उलझन को सुलझाने के लिए हम जा रहे थे अपने वो गिटार वाले बंदे से बात करने। तो अभी जल्दी से चलते हैं, गिटार वाले से बात करते हैं और भाई थोड़ी उलझन को सुलझाते हैं। Can I have a minute? हाँ भाई, यही बताएगा अभी ये क्या माजरा है गाइस, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। I wonder since when have you been here? Since when? I have been here since this morning. अच्छा, ये आज सुबह से यहाँ पे है, ठीक है। तो then you must know the murder today happened here. Okay, तो गाइस ये कंफर्म हो जाता है कि इसी रास्ते पे मर्डर हुआ था। और ये बंदा, अरे हाँ भाई ये तो सही, अरे वाह भाई सुट्टा मार के इसका दिमाग तो काफ़ी तेज चलता है, सही बात है। ये बंदा अगर गाइस ये चश्मे वाला यहाँ पे सुबह से था तो यहाँ पे आज जो मर्डर हुआ था ये तो उसको देखना चाहिए। देखते हैं आगे क्या बोलता है भाई, हैं चश्मे वाले। I finally found out why I couldn't get out of this place. Okay, ये जो पर्सन है ठीक है, इसके हाथ में बंदूक है, गाड़ी है, यही रास्ता है। Okay, the person who was killed by the assassin, who was killed by the assassin? My G F, you, me, nobody was killed. Okay, तो अच्छा अच्छा गाइज, अभी मेरा थोड़ा दिमाग का बत्ती जल गया। तो इसको लगता है कि ये मर चुका है, इसीलिए इसके बातों से तो गाइज ऐसा ही लगता है। तो मैं इसलिए ऑप्शन में ना मैं मी ही चूज़ करूँगा, ठीक है, मी ऐसा करते हैं, देखते हैं क्या होता है। मेरे को लगता है कि मैं मर गया। अबे हाँ यार गाइज, ये देखो एक ग्रीन वाला बैग भी तो था, और उसको जब फ्लैशबैक आया था जहाँ पे वो ड्रग डील कर रहा था उसके हाथ में ग्रीन बैग ही था। तो ये तो अभी कंफर्म हो गया कि यही मर गया। और ये बंदी इसीलिए इतनी वरीड लग रही है कि भाई इसका बंदा जो है वो टपक गया। The flashback of her trying to help the victim, I thought that was her memory. अच्छा, लेकिन but that wasn't the case. Okay, that was my memory. Okay, my own memory. अच्छा अच्छा, तो गाइज वो अच्छा सही है <laughs> सेंस करता है अभी, क्योंकि गाइज अब वो बंदी की मेमोरी हमको क्यों आएगी बताओ, हम कैसे जानेंगे उसकी मेमोरी में क्या चल रहा है। ये सही है, बिल्कुल सही है। लेकिन अबे हीरो मरा कैसे, लेकिन <laughs> मतलब मर गया है तो अभी क्या, अभी कैसे जिंदा है, ये क्या आत्मा है? देखते हैं भाई क्या है भाई माजरा, इंटरेस्टिंग लग रहा है थोड़ा। आई कैन रिमेम्बर नाउ, ठीक है। ओके, ये बंदा, ओके गोली लग गई और ये अपन है भाई। ओके, अपनी ही डेथ हुई थी यहाँ पे गाइज। <laughs> मेरे ख्याल से हम लोग भूत है। I was killed. The reason I can't get out from this street is because I am already dead. Okay, तो भाई अपना भूत है यहाँ पे भटक रहा है, अब सब सेंस बना रहा है गाइस <laughs> क्योंकि अपन मर गए हैं इसीलिए हम यहाँ से निकल नहीं पा रहे। नहीं तो भाई जिंदा इंसान तो भाई पैदल चल के निकल सकता है, सही बात है। ठीक है, आगे देखते हैं।
ठीक है, because I am already dead. तो अब क्या होगा भाई? और ये चश्मे वाला हमको देख कैसे सकता है अगर मैं भूत हूँ तो? Hey wait a second, how come you were killed then? अरे हाँ, ये कैसे मतलब? और अच्छा हाँ, ये हमको इसलिए देख सकते हैं क्योंकि गाइस बाकी भी लोग हमको देख पा ही रहे हैं, तो ये भी देख पा रहा होगा। ठीक है, वो बात तो सही है, वो तो मैं ही, मेरा ही दिमाग भाई ढीला है, मैं कुछ भी सोच लेता हूँ। ये तो देख पा रहा है, वो तो ठीक हो गया, ठीक है, वो पता चल गया क्यों देख पा रहा है, लेकिन आगे देखते हैं अभी। How come you were killed then? हाँ, मरा क्यों था भाई? ठीक है, मारा तो था, सही बात है, लेकिन क्यों मरा था ये? प्रोफेशनल्स डोंट टारगेट सिविलियंस। हाँ, इसने बोला था गाइज, अगर आपने पिछले एपिसोड ध्यान से देखे होंगे तो उसमें इसने बोला था कि प्रोफेशनल जो ये हिटमैन है वो ऐसे सिविलियंस को नहीं मारते, तो जरूर इसका कुछ भाई बैकग्राउंड है, देखते हैं, बताएंगे अभी। आई टोल्ड यू दैट, हाँ बोला तो था। I was a drug dealer. अच्छा, तो अपन अभी कंफर्म है इसको <laughs> कि ये ड्रग डीलर था। ठीक है, एवरीथिंग मेक्स सेंस नाउ। हाँ बिल्कुल गाइस, अभी अभी मेरा दिमाग बिल्कुल खुल गया। Why another drug dealer knew me? हाँ, why the assassin killed me? हाँ हाँ हाँ, इट्स गुड टू नो। भाई ये पहला आदमी देख रहा हूँ जो मरने के बाद हाँ हाँ कर रहा है, पर ठीक है, देखते हैं। If I was a bastard like that the world is better off without me. Okay guys, थोड़ा सा यहाँ पे सैड मोमेंट, बंदे को मतलब अच्छा नहीं लग रहा कि वो एक ड्रग डीलर था और इसीलिए वो वैसा कह रहा है कि भाई अगर मतलब मैं इतना डैश आदमी था तो ये दुनिया मेरे बिना ही अच्छी है। ठीक है, वैसे इस बात तो सही है, पर मुझे गाइज यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि ये बंदा बुरा नहीं था, ये ड्रग डीलर नहीं था, या फिर ये सुधरने वाला था, ऐसा कुछ तो है भाई हीरो एलिमेंट। देखते हैं वो क्या है। ओके, ये बंदा कुछ बोलेगा, बोल भाई। सो दैट्स योर आंसर है। यहाँ पे क्या सवाल, यहाँ केबीसी चल रहा था क्या भाई? <laughs> दैट्स योर आंसर। एक तो बैठा है भाई यहाँ पे गिटार बजा रहा है, मदद भी नहीं कर रहा अच्छे से। दैट्स योर आंसर, हाँ भाई ठीक है, यही है मेरा आंसर, ले। ओ, अपने को चूज करना है गाइस, ठीक है। अ, तो क्या मैं यस कर दूँ? हाँ लगता तो यही है गाइस, अब सही यही तो लगता है, सब तो यही मतलब सारे डॉट जुड़ के यहीं पर ला रहे हैं कहानी को। ठीक है, मैं यस कर देता हूँ भाई, यस। ओके, आगे क्या भाई, आगे तो बोल। दैट्स माय आंसर, हाँ ठीक है। ओके, गिटार वाला उड़ गया, पास आ रहा है, ये भी मुक्का मारेगा क्या? <laughs> All right, from here this is my job. ठीक है, क्या है इसका? ओ भाई पंख निकल गए भाई के, सिर पे चक्र आ गया भाई, ये एंजल निकला यार ये तो। Come on, I am going to take you. Okay, इसीलिए भाई ये इसका नाम Angel Road था। तो मतलब कहानी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है क्या? स्टोरी आई एम सियान, ठीक है। मेरे को तो नहीं लगता गाइस कहानी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है, पर यहाँ पे क्रेडिट्स आना चालू हो गए हैं। <laughs> शायद कहानी ख़त्म हो गई है, पर ठीक है, थोड़ा हम आगे देख लेते हैं भाई। जब तक ये पूरा ब्लैक नहीं होगा स्क्रीन तब तक देखेंगे।
ओके, अपन गायब हो गए। ओ, थोड़ा सा डीप स्टोरी था भाई। ओके, देखो मेरे को लगा ही था द एंड क्वेश्चन मार्क। हाँ ये एंड नहीं है गाइस, यहाँ पे कुछ और ट्विस्ट है मेरे को लगता है। देखते हैं क्या ट्विस्ट है भाई। Wake up, okay wake up, कहाँ पे आ गया? ओ ये कौन है भाई, भूतनी है क्या? You have done it, this is the end of the story. Okay ठीक है, thank you very much, congratulations. Okay अब, अब बोलना चाहिए थैंक यू, ठीक है, thank you very much. The world goes on even after your death. ठीक है, काफ़ी खुशी हुई मुझे जान के, मेरे मरने के बाद भी ज़िंदगी सबकी वैसी चल रही है, कोई मेरे बारे में, अ, डैश नहीं देता, अ, मतलब, अ, डैम नहीं देता, उसके जगह कुछ और था डैश में, पर ठीक है गाइज आप लोग अभी समझ लो। <laughs> If you are curious about the story after your death, make sure to talk to me, I will be waiting for you. Okay, तो कहानी ख़त्म हो गई। ये आदमी यहाँ पे फिर गिटार बजा रहा है और यहाँ पे ये मोटू आदमी चल रहा है, यहाँ पे चिड़िया है। ओके गाइज ये सब तो ठीक है, लेकिन हम, मुझे लगता है कि कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई है, तो इसलिए हम इस लड़की से वापस जाके बात करेंगे। Hello aunty, I am guiding the people who know the truth to the next episode. अच्छा ठीक है भाई, तो next episode, the world goes on after your death, soon you loved one is, your loved one is going to go through a challenge. Okay, तो मतलब ये अगले पार्ट का प्रमोशन कर रहे हैं क्या गाइस, मुझे ऐसे लग रहा है। ठीक है देखते हैं। However it does not seem you found out the truth yet. हाँ अब की ना आंटी पते की बात, it does not seem you found out the truth yet. तो गाइस मतलब जो हम सोच रहे हैं वो सच नहीं है, मतलब हम ड्रग डीलर थे और इसीलिए शायद हम मर गए। अपने हीरो को ऐसा लगता है कि वो एक ड्रग डीलर था, वो एक बुरा आदमी था, इसीलिए उसकी हत्या हो गई और ये सही हुआ, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता है। देखते हैं आगे थोड़ा स्टोरी में शायद और कुछ पता चले और असली जो कारण था हमारे डेथ का वो पता चले हमको। Unfortunately I can't, can not show her story. Okay, तो ये बंदी भी इन्वॉल्व है इसमें कुछ। ठीक है भाई देखते हैं। Would you like to roll back to the point to redo the ultimate choice. Okay, तो गाइस अभी थोड़ा हमको वापस पृथ्वी पे जाने का मौका मिलेगा ऐसा कुछ लग रहा है। ठीक है दे दो भाई चॉइस, यस यस दे दो भाई। You can't come back here till you see the ending. हाँ भाई ठीक है चलेगा। <laughs> ये, ये भी कोई पूछने वाली बात है आंटी। ठीक है भाई चलो। Are you sure to go back? Yes of course of course. चलो तो गाइज अभी हम लोग जाते हैं, देखते हैं कि भाई क्या हुआ है। मतलब कहानी तो बढ़िया थी लेकिन मुझे नहीं लगता ये एंड है। तो चलो जल्दी से।